Hello and welcome to my channel. आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। बच्चों को आजकल विभिन्न प्रकार के काम घर से ही करने पड़ रहे हैं, तो ये वीडियो भी आ, मैं उन मैं दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए हैं या उनके पेरेंट्स के लिए हैं, क्योंकि हमारे स्कूल्स में कई प्रकार की SCHLARSHIP मिलती हैं और उसमें से जो माइनॉरिटीज़ की SCHLARSHIP है, चाहे वो PRE-MATRIC मतलब कि दसवीं तक हो या POST-MATRIC, उनके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना पड़ता है। तो ये जो आज की मेरी वीडियो है ये उसी से रिलेटेड है कि आप वो SCHLARSHIP FORM को कैसे फिल करेंगे। तो ये उसके लिए कि आपको सुविधा हो और आप आसानी से उस फॉर्म को फिल कर सकें, उसके लिए बनाया गया है pre matric and post matric scholarship scheme जो सेंट्रल गवर्नमेंट की है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होती है, माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए होती हैं ये। और 2020-21 ये हमारा साल है। किस पोर्टल पर ये भरी फिल की जाती हैं वो है National Scholarship portal. तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि आप वहाँ पर जाकर कैसे फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपने लास्ट ईयर इस जो SCHLARSHIP का बेनिफिट उठाया है तो फिर आपके पास आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा। आप उसके थ्रू जो इस साल की एंट्री है वो मैं बता दूंगा क्या है, उसको करना है। और अगर आप नए हैं और रजिस्ट्रेशन पहली बार करा रहे हैं, सबसे ज़्यादा समस्या उन्हीं को आती है, तो ये आज की मेरी वीडियो उनको ज़रूर बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी। तो जब आप अंत तक बने रहेंगे तो आपको फॉर्म फिल करना बहुत आसानी से आ जाएगा और बच्चों और पेरेंट्स दोनों के लिए ये आसान काम होगा, इतना मुश्किल काम नहीं होगा। मेरा जो चैनल है वो COMMERCE का टीचर हूँ मैं दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में ही, तो COMMERCE के बच्चों को कोई परेशानी ना हो इस सिचुएशन में, उसके लिए उस मकसद से इस चैनल को मैंने शुरू किया था। तो COMMERCE से रिलेटेड अकाउंट्स और बिजनेस स्टडी की सारी वीडियो मेरे इस चैनल पे हैं। साथ ही साथ मैं ऐसी वीडियो जिनसे हम सबको फ़ायदा हो सके, दिक्कतें ना आए, उसके लिए भी मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। जैसे आज की मेरी वीडियो है SCHLARSHIP FORM भरने की, एडमिशन फॉर्म फिल करने की भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो आप वो भी देख सकते हो, क्योंकि छठी से नौवीं जो बच्चे सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ रहे थे उनके लिए भी एडमिशन चालू है, तो आप मेरे उस वीडियो पे जाके वो भी देख सकते हैं कि उसको हम अगर सरकारी स्कूल में बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा। दो वीडियो हैं उसकी भी, एक फॉर्म फिल करने की और एक सारी जितनी भी जानकारी आपको चाहिए उससे, तो उनको भी आप एसेस कर सकते हैं मेरे इस चैनल पर। आ, अगर आपको चैनल या जो वीडियो अच्छी लगे और आपको लगे कि ये चैनल आपके लिए फ़ायदेमंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कलर ऐसा होता है जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं तो सब्सक्राइब्ड लिखा आ जाता है, साथ ही साथ बेल आती है। अगर आप इसको प्रेस कर देंगे तो आगे भविष्य में आने वाली वीडियो आप तक समय पर अपने आप पहुंचती रहेंगी। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, और इसको मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक शेयर करना और कमेंट करना मत भूलिएगा। चलो अब हम अपने मेन काम पर आते हैं और वीडियो बनाते हैं कि कैसे हम इस ऑनलाइन फॉर्म को या तो रजिस्टर्ड करेंगे और अगर रजिस्टर्ड हैं तो कैसे इसको रिन्यू करेंगे। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो चलिए शुरू करते हैं कि कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म को फिल करेंगे। जहाँ तक मैं पहुँच सकता था एज, क्योंकि देखिए मैं लीगल लीगली अलाउड नहीं है मुझे कि मैं फॉर्म फिल करूँ, तो जो मैं आपको समझा सकता था जहाँ तक बिना लॉगिन किए बिना डिटेल डाले, वो मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। आगे का काम आप कर सकते हैं अगर आप इसको समझ जाएं तो। तो चले शुरू शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको जाना है scholarship dot G O E G O V dot in. तो ये आपको गूगल पर लिखकर सर्च कर कर ये डालना है। जब आप डालेंगे तो इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, मतलब कि पहली बार अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं और उसके बाद अपनी प्रक्रिया पूरा करना चाहते हैं तो आप लॉगिन पर जा सकते हैं। आपको अगर रिन्यू कराना है तो भी आप लॉगिन पर जा सकते हैं, बट सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होना है। अगर आप एक न्यू हैं तो शुरुआत हम न्यू रजिस्ट्रेशन के थ्रू करते हैं कि क्या-क्या न्यू रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से नया पेज खुलकर आपके सामने आ जाएगा, जहां सबसे पहले आपको गाइडलाइंस लिखी होंगी कि रजिस्ट्रेशन पर क्या-क्या चीज़ आपके लिए ज़रूरी है। तो जब आप इसको यहाँ से स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल का मतलब होता है नीचे लेकर जाएंगे, तो नीचे ले जाते ले जाते आपको सारी गाइडलाइंस लिखी होंगी कि आपको क्या-क्या करना है। इसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो में जाकर उनको देख सकते हैं। बाकी यहाँ भी आपके पास वो सारी गाइडलाइंस लिखी हैं। तो जैसे आप नीचे जाएंगे और सबसे लास्ट पेज पर पहुँचेंगे तो ये तीन चीज़ें मिलेंगी आपको, और यहाँ पर आपको क्लिक करना है इन तीनों में। जब आप इन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टिक मार्क लग जाएगा। टिक मार्क का मतलब होता है सही का निशान, तो ये सही का निशान अपने आप लग जाएगा जब आप इन पे टिक करेंगे। तो ये आपको तीनों टिक करने हैं सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ने के बाद, और फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आप यहाँ क्लिक करेंगे, जब यहाँ क्लिक करेंगे तो फिर आप नए पेज की तरफ चलेंगे जहाँ आपको रजिस्ट्रेशन की डिटेल फिल करनी है। तो इस तरीके से फ्रेश रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपका ओपन हो जाएगा। फॉर 2020-21 इसी साल के लिए हम भर रहे हैं तो ये खुल जाएगा। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा स्टेट ऑफ डोमिसाइल, आपकी जो मूल निवास है उसकी स्टेट कौन सी है। जैसे अगर दिल्ली है तो आप यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट कर लेंगे।
सिलेक्ट करना पड़ेगा इससे, ये ड्रॉप डाउन कहलाता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सारे ऑप्शन आपके सामने खुलकर आ जाएंगे नीचे, ठीक है। तो उसमें से आप दिल्ली सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको Scholarship की कैटेगरी जो है वो सिलेक्ट करनी है, वही ड्रॉप डाउन पर क्लिक कर कर। अब वो Pre-Matric भी हो सकती है और वो Post-Matric भी हो सकती है और एक एम सी एम भी होती है वो भी हो सकती है। तो जो भी हो आप वो कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको अपना नेम ऑफ द स्टूडेंट लिखना है, जैसे कोई भी नाम लिख लेते हैं अभी हम यहाँ पर, जैसे हमने लिख लिया राखी। तो आपको अपना जो भी नाम आपका आपके स्कूल में रजिस्टर्ड है वो नाम आपको यहाँ पर लिखना है। वो बिल्कुल उसी तरह से होना चाहिए क्योंकि मार्कशीट वगैरह सब पर वही नाम चल रहा होगा। तो नाम को भरते समय ध्यान रखें। फिर स्कीम टाइप आप सेलेक्ट करेंगे, तो जौन सी भी स्कीम है इसको ड्रॉप डाउन से आप उस स्कीम को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी पड़ेगी, जो भी डेट होगी वो यहाँ डालेंगे, जैसे इकतीस, जैसे फिर उसके बाद जुलाई, और उसके बाद मान लिया दो हज़ार दस, बारह, पंद्रह, जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डालोगे। तो इस तरीके से आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। फिर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल या बॉय गर्ल जो भी है तो वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर देना है, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि सारे नोटिफिकेशन इस पर आएंगे आपके, तो मोबाइल नंबर बिल्कुल सही होना चाहिए। ईमेल आईडी भी आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी, जो भी ईमेल आईडी आपके घर में है जिसके पास भी, वो ईमेल आईडी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद की जो डिटेल आती है वो आपके बैंक से रिलेटेड है, तो बैंक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन सारी डिटेल को आप बहुत ध्यानपूर्वक भरिए। सबसे पहले आपको आईएफएससी कोड लिखना होता है। जैसे मैं अभी बैंक ले लेता हूँ एसबीआई, तो एसबीआई के जो आईएफएससी कोड होते हैं उसमें एस बी आई एन और उसके बाद कुछ संख्याएं होती हैं। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट बैंक के अलग-अलग होते हैं, तो जो भी आपके बैंक का हो आपको पासबुक पर वो मिल जाएगा, वो यहाँ पर लिखना है। यहाँ जो आएगा वो स्टार बने हुए आएंगे, मतलब कि आपको दिखेगा नहीं, दिख, दिखने के लिए आपको कंफर्म करना पड़ेगा बैंक आईएफएससी कोड यहाँ पर दोबारा यहाँ पर लिखेंगे आप एस बी आई एन, दोनों टैली होने चाहिए जब भी वो आगे चलेंगे। फिर ऐसे ही आपको बैंक अकाउंट नंबर लिखना है, जब पहले लिखेंगे तो वो स्टार के रूप में आएगा, यहाँ पर यहाँ पर वो आपको नंबर्स के रूप में दिखेगा bank account. Bank account detail भी बिल्कुल सही भरनी है आपको। फिर जो भी आपका बैंक है उसकी ब्रांच, सब पूरा उसका एड्रेस एक तरीके से यहाँ दे सकते हैं आप। तो यहाँ पर बैंक नेम लिख देना है, जैसे अभी मैं लिख रहा हूँ एस बी आई, पूरी फुल फॉर्म लिख सकते हैं आप, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ब्रांच भी बता देंगे कहाँ की है।
फिर आइडेंटिफिकेशन डिटेल, एक एक डॉक्यूमेंट आपको आइडेंटिफिकेशन के लिए चाहिएगा, वो आधार कार्ड भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है। तो जो भी ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल होंगे जब आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे इसके ऊपर, तो जितने ऑप्शन हैं और जो डॉक्यूमेंट आपके पास है उसको आप इसमें भर दीजिएगा। और उसके बाद ये लिखा है कैप्चा। कैप्चा का मतलब ये होता है जो ये यहाँ पर लिखा हुआ आएगा उसको यहाँ से सही ढंग से देखकर आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो जब ये सारी चीज़ आप सही फिल कर देंगे और उसके बाद आप इस रजिस्टर पर यूँ क्लिक करेंगे, तो जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू इससे पहले आपको जो है अगर for first time login OTP मिलेगा आपको। जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो NSP आपको फर्स्ट टाइम ओटीपी भेजेगा, उसके बेस पर जो भी मोबाइल नंबर आपने यहाँ दिया होगा उस पर वो ओटीपी आएगा। तो उसको देखकर उसको उसके बेस पर आप फिर आगे लॉगिन करोगे, क्योंकि आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कराना होता है। तो ये है उस फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म को फिल करना कि आप किस तरीके से फॉर्म को फिल करेंगे। स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। आगे जब चलेंगे तो जब आप वहाँ पर फॉर्म फिल कर दें, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाए, तो फ्रेश एप्लीकेशन के लिए आपको इस तरीके से लॉगिन टू अप्लाई करना है। आप अभी अप्लाई कर रहे हो, रिन्यूअल नहीं कर रहे, तो जो जितने भी फ्रेश एप्लीकेशन जो डाल रहे हैं वो लॉगिन टू अप्लाई पर क्लिक करेंगे। जो बच्चे पिछले साल अपना रजिस्ट्रेशन रिन्यू करवा चुके हैं और Scholarship ले चुके हैं वो रिन्यूअल पर जाएंगे। उसको मैं आगे बताऊंगा। अभी लॉगिन टू अप्लाई पर क्लिक करना पड़ेगा। जो एप्लीकेशन आईडी आपको मिली होगी वो और जो आपका पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। और कैप्चा पासवर्ड आपको बता दिया जाएगा क्या है, आपके मोबाइल नंबर पर आ जाएगा। और आपको कैप्चा यहाँ पर लिखना है, कैप्चा ये होता है तो ये आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इस बेस पर आपकी लॉगिन हो जाएगी। तो ये तरीका था कि फ्रेश एप्लीकेशन में आप किस तरीके से भरेंगे। अगर आप ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं लास्ट ईयर, तो फिर आपको जो ये वाला पॉइंट था अप्लाई फॉर रिन्यूअल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई फॉर रिन्यूअल पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने खुलकर आ जाएगा। एक एप्लीकेशन आईडी आपको मिलेगी, वो जो लास्ट ईयर थी आपकी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन आईडी जो लास्ट ईयर थी आपकी, लास्ट ईयर इंपॉर्टेंट है इसमें। तो जो लास्ट ईयर की जो आपकी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन आईडी है वही आप इस साल यूज़ करेंगे। यहाँ पर जो पासवर्ड आपने बनाया था वो यहाँ लिखेंगे। पासवर्ड बहुत संभाल कर रखना है आपको, क्योंकि ये पासवर्ड आपको हर साल काम आएगा। तो पासवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको संभाल के रखना।
और फिर आप ये कैप्चा डालकर लॉगिन कर सकते हो। अगर आप अपनी एप्लीकेशन आईडी भूल गए हैं तो भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ क्लिक कर कर आप उसको दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। पासवर्ड भी अगर भूल गए हैं तो वो यहाँ पर क्लिक कर कर इस पर रिकवर पासवर्ड पर क्लिक कर कर आप वो दोबारा से पासवर्ड भी जनरेट कर सकते हैं। आप अपना मोबाइल नंबर अगर आपने चेंज कर लिया है तो आप उसको भी यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। तो ये तीनों काम आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये था आ, उनके लिए जो रिन्यूअल कर रहे हैं। आगे चलते हैं। अब जो है वो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस आप पूछते हैं तो उनके जवाब आपको पता होने चाहिए। तो सबसे पहले है कि who is who are eligible to apply pre matric pre matric post matric and merit cum means based scholarship. तो student belong to the minorities category, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Jain and Parsis जो हैं वो एलिजिबल है, ये हम पहले ही बता चुके हैं आपको। How can I apply for the scholarship, आपको पता है कि आपको कहाँ जाना है, ऑनलाइन जाना है, किस वेबसाइट पर जाना है, scholarship dot G O V dot in, इस पर जाकर रजिस्टर करना है आपको या इस पर जाकर लॉगिन करना है। तो सारा काम इसी के थ्रू होगा। एक दूसरा ये माइनॉरिटी अफेयर का भी एक लिंक है, आप इस वेबसाइट के थ्रू भी वहीं पर पहुंच जाएंगे जो हमारा National Scholarship portal है, जिसको हम NSP के नाम से जानते हैं। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो ये आपको याद रखना है यहाँ पर। आगे चलते हैं। डॉक्यूमेंट कौन-कौन से ज़रूरी हैं जो जब आप एप्लीकेशन भरो, जब आप लॉगिन कर लोगे ना उसमें रजिस्ट्रेशन कराने के बाद, जिस प्रक्रिया को मैं नहीं बता पाया क्योंकि मेरे पास अपना कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, मैं किसी भी वे में रजिस्टर्ड नहीं कर सकता अपने आप को, क्योंकि वो गलत होगा, इलीगल होगा, तो इसलिए मैं आपको रजिस्ट्रेशन से आगे की प्रक्रिया नहीं बता पा रहा, तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा मान-, मांगता हूँ। बट जब आप जाओगे तो आप कर लोगे। वो डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए वो यहाँ पर उन्होंने लिख रखे हैं। एक आपको फ़ोटो चाहिए स्टूडेंट आपको अपना, फिर verification form provided by the institution वो चाहिए, ठीक है। इनकम सर्टिफिकेट चाहिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा इशू किया गया हो, जो आपकी इनकम को वेरीफाई कर पाए। एक सेल्फ सर्टिफिकेट, कम्युनिटी सर्टिफिकेट चाहिए कि आप इस पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। 18 साल से ऊपर अगर आप हैं तो खुद साइन कर सकते हैं, नहीं तो आपके पेरेंट्स साइन करेंगे। Application for scholarship under S M C M means cum merit based जो SCHLARSHIP है, have to upload self attested marksheet, उनको अपनी सेल्फ अटेस्टेड मार्कशीट अपलोड करनी है, including that the applicant has secured not less than 50% marks, कम से कम 50% 50% मार्क्स हमारे होने चाहिए लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम जो भी था हमारा।
करंट ईयर की, क्योंकि ट्यूशन फीस का आपको रिफंड मिलता है तो करंट ईयर की फ़ीस रिसिप्ट आपको उसके साथ लगानी है। बैंक अकाउंट नंबर देना है of the student along with IFSC code of the bank branch for pre matric scheme where the student do not have their own bank account, parent and guardian can provide their own account detail. तो Pre-Matric जो एक कक्षा फर्स्ट से लेके टेंथ तक है, अगर बच्चे का नहीं है तो बच्चे के पेरेंट्स का भी चल सकता है। तो Pre-Matric में ये भी किया जा सकता है, ये ऑप्शन भी अवेलेबल है। एक रेजिडेंशियल या डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए होता है कि आप इस पर्टिकुलर स्टेट से, यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करते हैं। Aadhaar number of the student, if Aadhaar number is not available then the bona fide student. देखिए, एक तो आधार नंबर चाहिए, अगर आपके पास आधार नंबर है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर आधार नंबर नहीं है तो फिर आपको एक बोनाफाइड स्टूडेंट सर्टिफिकेट चाहिए जिस भी स्कूल या इंस्टीट्यूट से आप बिलोंग करते हैं। And scan copy of bank passbook and Aadhaar enrolment ID चाहिए। तो कब चाहिए? जब ये आपके पास आधार नंबर नहीं है, इस बात को आपको याद रखना है। तो जिस बच्चे के पास आधार नंबर नहीं है तो उनको ये दो चीज़ चाहिएंगी, तो वो भी अपलोड कर सकते हैं, पर उनको अपने स्कूल में जाकर बोनाफाइड स्टूडेंट सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। उसका परफॉर्मा मैं इस video के आखिर में दिखा दूंगा आपको। If school and institute is located in state or union territory different from the domicile state or union territory of the applicant, दोनों अलग अलग जगह हैं, स्कूल अलग जगह है और जो स्टूडेंट की जो स्टेट है वो अलग है, then bonafide student certificate from school और इंस्टीट्यूट कंपलसरी हो जाता है, चाहे आपके पास आधार नंबर भी हो। अगर in case of renewal of scholarship for the next academic year the applicant has to provide a certificate that he has he or she has secured 50% marks. ये सर्टिफिकेट देना पड़ता है in the previous year examination pursued from the same school and institute, ये आपको बताना पड़ेगा। In case of renewal under MCM based scheme जो होती है तो applicant must have pursued the same course from the same institution in the previous year and secured at least 50% marks, ये बहुत ज़रूरी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि what should be the type and size of the document to be uploaded. तो ये जो डॉक्यूमेंट हमें अपलोड करने हैं उसका साइज क्या होगा, तो वो 200 KB से ऊपर ना हो, और दूसरा वो PDF फॉर्म में भी हो सकता है और वो JPEG फॉर्म में भी हो सकता है। तो आपकी जो भी डॉक्यूमेंट्स हो या तो PDF में हो या फिर वो JPEG format में हो, और उसका साइज जो है वो 200 KB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप साइज को कम कर सकते हैं ऑनलाइन जाकर, जब आप बैठोगे कंप्यूटर पर या कहीं पर भी, तो आप जब उस पर डालोगे कि ऑनलाइन साइज एडजस्टमेंट, तो वो बहुत सारे ऑप्शन दे देगा आपको फ्री के, जहाँ पर आप उस अपने साइज डॉक्यूमेंट को अपलोड कर कर उसका साइज, जो साइज इनको चाहिए डिपार्ट NSP को, उसको बना सकते हो वहाँ से।
अगला क्वेश्चन है कि what document are needed to be given to the institute, school, college for verification of online application form. जब बच्चे ऑनलाइन आप फॉर्म फिल कर दोगे तो उसके बाद आपको स्कूल को क्या डॉक्यूमेंट देने हैं वो यहाँ पर लिखे हैं। तो एक तो आपको अपना फ़ोटो देना पड़ेगा, इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, एक सेल्फ सर्टिफाइड कम्युनिटी सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। जो भी आप वहाँ दे रहे हो ना, उनको जो वहाँ वो अपलोड कर रहे हो वो सारे यहाँ चाहिए। Applicant for scholarship under MCM based scheme have to upload a self attested marksheet upload करनी पड़ेगी उनको, indicating that he has secured 50% marks in the last qualifying exam. Bank account number देना पड़ेगा स्टूडेंट का with IFSC code, branch name सब कुछ हो। Pre-matric हो तो पेरेंट्स का भी चल सकता है, ये हम बता चुके हैं। आधार नंबर चाहिए स्टूडेंट का, अगर वो आधार नंबर अवेलेबल नहीं है तो बैंक की पासबुक और आधार एनरोलमेंट आईडी से भी आपका काम चल सकता है। फिर इंस्ट्रक्शन क्या है जो फॉलो करनी चाहिए स्टूडेंट को जब वो बैंक अकाउंट डिटेल फिल कर रहे हो। तो स्टूडेंट, पेरेंट और guardian must enter IFSC code of their bank branch carefully, बहुत ध्यान से भरें इसे क्योंकि इसी के बेस पे फंड ट्रांसफ़र होना है। तो ये और बैंक अकाउंट नंबर दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन दोनों को बहुत ध्यान से भरें। Thereafter complete saving bank account number must be entered, पूरा एंटर्ड करना है इसीलिए वो बार बार लिख रहे हैं complete. Student, parent, guardian are advised to get account verified from the concern bank branch as the scholarship amount will not be transferred if the bank account detail are incorrect. तो पैसा नहीं पहुंचेगा अगर वो गलत होगी तो। आपको अपना बैंक अकाउंट होल्डर जो है वो केवाईसी रजिस्टर्ड हो, मतलब कि आपने एक नो योर कस्टमर की जो एक रिक्वायरमेंट होती है वो अपने बैंक में पूरी कर रखी हो, तो नहीं कर रखी हो तो आप अभी भी जाकर उसको क्लियर कर सकते हैं और आधार अपना सीड उसके साथ करा सकते हैं। Application are advise to link their, seed का मतलब लिंक करना ही होता है, बैंक अकाउंट के साथ अपना आधार लिंक कर दीजिए so that payment easily transfer हो जाए। Bank account must be operational होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, डीएक्टिवेट अकाउंट नहीं होना चाहिए, बंद अकाउंट नहीं होना चाहिए। इस बात को आपको याद रखना, नहीं तो पेमेंट वहाँ पर नहीं पहुँचेगी। Bank account must be preferably in scheduled bank, ऐसे बैंक में हो जहाँ पर कोर बैंकिंग फैसिलिटी हो, एक प्रॉपर आईएफएससी कोड हो, वो देखना बहुत ज़रूरी है। In case of post matric and merit cum means based scholarship the bank account must be in the name of applicant student only. देखिए सिर्फ प्री में ही ऐसा है कि पेरेंट्स का भी चल सकता है, Post-Matric के लिए और मेरिट कम मीन्स के लिए सिर्फ बच्चे का ही अकाउंट वैलिड है। Pre-Metric में पेरेंट्स का भी चल सकता है, जॉइंट अकाउंट भी चल सकता है।
यूआईडी नंबर क्या होता है या आधार नंबर क्या होता है? तो यूआईडी नंबर जो है उसको हम आधार नंबर भी कहते हैं। ये कौन इस, इशू करता है? Unique identification number given by Unique Identification Authority of India, जिसको हम U A U I D A I कहते हैं। अगर मैं I do I need to get my Aadhaar to apply for scholarship, क्या ज़रूरी है मेरे लिए? तो नहीं, अगर आपके पास आधार नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि गैजेटेड नोटिफिकेशन आया हुआ है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो इफ़ ही और शी हैज़ एनरोल्ड तो भी आप काम कर सकते हो। आधार एनरोलमेंट आईडी आपको लिखनी पड़ेगी बस। एक कॉपी ऑफ हर और his request made for Aadhaar enrolment लगानी पड़ेगी उसके साथ। Second, bank passbook with photograph लगानी पड़ेगी, राशन कार्ड लगा सकते हैं, और का मतलब है कोई एक, ठीक है, जहाँ भी और लिखा है तो आप बैंक की पासबुक लगा सकते हो, राशन कार्ड लगा सकते हो, पेन पर पेन पेन नंबर है तो पैन कार्ड नंबर लगा सकते हो, इनकम टैक्स ने ये इशू कर रखा है, पासपोर्ट आप लगा सकते हो, सर्टिफिकेट ऑफ आइडेंटिटी वाला कोई डॉक्यूमेंट आपके पास है तो वो लगा सकते हो, जो किसी अगर स्कूल, क्योंकि बच्चे की बात है तो प्रिंसिपल ऑफ स्कूल ने अगर इशू कर रखा है तो वो भी लग सकता है। तो जिनके पास ये चीज़ें नहीं हैं वो स्कूल से अपना जो आइडेंटिटी कार्ड है उसको भी वहाँ पर लगा सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस भी लगाया जा सकता है, और कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो स्टेट ने वेरीफाई कर रखा हो वो भी उसमें लगाया। वेरीफाई का मतलब है उन्होंने कहा और नोटिफाई कर रखा हो कि ये डॉक्यूमेंट भी वैलिड है तो वो भी लग सकता है। What is Aadhaar based payment क्या है? तो applicant student who have entered Aadhaar in their online application correctly and if the if their Aadhaar is linked with their bank, then amount of the scholarship will transfer या credited into your bank account directly Aadhaar link bank account only. तो आपके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा पहुंच जाएगा, पर जाएगा उसी में जो आपने क्या कर रखा हो, अपने आधार से लिंक करा रखा होगा बैंक, उसी में जाएगा। Can I edit my information that I that I have already save, जो मैंने पहले से सेव कर रखा है क्या मैं उसको चेंज कर सकता हूँ? तो हाँ, मैं कर सकता हूँ चेंज, पर उसके लिए आपको पहले सबमिट करना पड़ेगा, स्टूडेंट लॉगिन पर जाना पड़ेगा और फिर अपनी एप्लीकेशन आईडी डालकर लॉगिन बटन के थ्रू आप उसको एडिट भी कर सकते हो। Which field I can edit before final submission, जब हम एप्लीकेशन भर रहे हों तो उससे पहले कौन कौन सी फील्ड में फाइनल सबमिशन से पहले क्या कर सकता हूँ, एडिट कर सकता हूँ। You can edit edit all detail, कोई भी डिटेल आप एडिट कर सकते हो एक्सेप्ट रजिस्ट्रेशन डिटेल नहीं। जो रजिस्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें जो डिटेल आपने भर दी उनको आप चेंज नहीं कर पाओगे। वहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर भरा है आपने, अपना नाम भरा है आपने, ठीक है, किस स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वो सारी चीज़ें आप बहुत केयरफुली भरें, उनको आप दोबारा एडिट नहीं कर पाओगे। तो ये आपको याद रखना है। फाइनल सबमिट करने से पहले आप एक बार उसको ज़रूर चेक कर लें। अगर आपने फाइनल सबमिट कर दिया तो उसके बाद आप इंफॉर्मेशन को एडिट नहीं कर पाओगे। Which field in the application form are mandatory, जिस पर भी ये स्टार बना हो वो लिखना ज़रूरी होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जिस पे भी स्टार बना है वो आपको फील्ड भरनी ही पड़ेगी, वो डॉक्यूमेंट वो चीज़ आपके पास होनी चाहिए। Do I have to fill up online application in one sitting, क्या मैं एक बारी में ही फॉर्म भरूं? नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप सेव ड्राफ्ट कर कर जब आपको समय मिले दोबारा भी आप जाकर सबमिट कर सकते हो। तो फाइनल स्टेज तक जब तक आप नहीं पहुंचो बस बार बार सेव ड्राफ्ट कर दीजिएगा, जो आपको वो दोबारा डिटेल फिल ना करनी पड़े। तो आप एक बार में, दो बार में, तीन बार में भी एप्लीकेशन फॉर्म को पूरा कर सकते हैं। Is there any application ID generate होगी? यस, बिल्कुल होगी। तो उसको आपको संभाल कर रखना है, अपने स्कूल में भी उसको देना है। तो, तो एप्लीकेशन आईडी एक ज़रूर मिलेगी आपको, एसएमएस पर भी वो आएगी और उसको आपको याद रखना है क्योंकि receipt of ID does not give itself a guarantee. पर अगर आपको आईडी मिल जाए इसका मतलब ये नहीं है कि आपको SCHLARSHIP मिल जाएगी, पर आपको वो याद रखना है। What should I do if I forget my application ID? तो आप अभी मैंने आपको बताया था कि आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन डिटेल पर जाकर दोबारा से अपनी एप्लीकेशन आईडी को जान सकते हो। सिर्फ जानोगे, नई नहीं जनरेट होगी, ये बात आपको याद रखना है। How should I check the status, status of my application online? तो आप स्टूडेंट से जब लॉगिन करोगे अपनी एप्लीकेशन, जो यूज़र आईडी पासवर्ड आपके पास है, यूज़र आईडी आपकी एप्लीकेशन आईडी होती है और पासवर्ड जो आपने बनाया है वो होता है। तो जब आप जाओगे तो वहाँ पर आप अगर उसको खोलोगे तो आप चेक योर स्टेटस के अंदर देख सकते हो कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका स्टेटस क्या है। How can I check whether the amount of my scholarship is credited in my bank account? अगर आप ये चेक करना चाहते हो कि बैंक में पैसा गया है कि नहीं गया, तो you may check on P F M S dot nic dot in इस वेबसाइट पर जाकर आप ये चेक कर सकते हो कि पैसा आपके अकाउंट में गया है या नहीं गया है अंडर नो योर पेमेंट। तो नो योर पेमेंट पे आप क्लिक करोगे तो वहाँ आप जाकर ये देख सकते हो कि पैसा आपके अकाउंट में गया है या नहीं गया है।
ये वो बोनाफाइड स्टूडेंट सर्टिफिकेट है जो एक स्कूल इशू करेगा, उस पर signature of the head of the institute होंगे, क्लास टीचर के भी साइन होंगे, इंस्टीट्यूट की सील भी लगेगी और ये बताया जाएगा कि ये बच्चा इस स्कूल में पढ़ता है। तो जहाँ पर आधार कार्ड नहीं है वहाँ पर बोनाफाइड स्टूडेंट सर्टिफिकेट देना कंपलसरी है। तो ये वो बोनाफाइड स्टूडेंट सर्टिफिकेट है जिसको हमें इशू करना होता है बच्चे को, सो that वो इस स्कीम, Scholarship स्कीम के लिए अप्लाई कर सके। वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। जो चीज़ मैं बता सकता था वो मैंने सारी आपको बता दी। वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस योग्य समझते हैं तो कमेंट ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए जो ये सब तक पहुँचे, क्योंकि ये प्राइवेट स्कूल के बच्चों के लिए भी है, तो सब तक पहुँचाने की में मेरी मदद कीजिए। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको ऐसी ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन भविष्य में भी लेनी है। और अंत तक मेरी वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। मेरा चैनल में मेरा नाम PRADEEP KHOKHAR है और मेरे चैनल का नाम COMMERCE DIGITAL CLASSES है। COMMERCE की क्लासेस के लिए चैनल बनाया गया है। COMMERCE के बच्चों का जो भी मैं हेल्प कर सकूं उसके लिए चैनल बनाया गया है। तो अगर आप भी COMMERCE साइड से बिलोंग करते हैं तो अकाउंट्स और बिजनेस स्टडी की बहुत सारी वीडियो इस चैनल पर अवेलेबल हैं, आप उनको देखकर अपने सब्जेक्ट की नॉलेज को आगे बढ़ा सकते हैं। Thank you.